अगर आप बहुत ही झटपट बनने वाली आसान और फिर भी मज़ेदार लजीज रेसिपीज़ चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। आज indian aroma kitchen में बनने वाला है Jama Maszid ka mashhoor changezi chicken. वो स्पेशल कैसे बनता है, ये इंग्रेडिएंट जो मैंने डाला वो क्या है, लास्ट तक बने रहिए और देखिए कि वो क्या है इसका secret एजेंट।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये जो बेल आइकन है ना, इसे दबा दीजिए तो आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। Thank you.
चलिए तो फिर जल्दी से तैयारी शुरू कर देते हैं। chicken को मैरिनेट करेंगे। एक किलो के करीब chicken है मेरा, उसको मैंने प्रिक करके रख दिया है और अब हम इसमें मैरिनेशन कर रहे हैं। दो चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने इसके अंदर मिर्ची का पाउडर डाला है और अब मैंने एक नींबू का रस निकाल के रखा था वो इसके अंदर डाल दिया है। और ये ढाई चम्मच के करीब मेरे पास जिंजर और गार्लिक का पेस्ट था, वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। नमक और मिर्च को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये जो मैं डाल रही हूँ, मैंने एक चम्मच इसके अंदर कश्मीरी मिर्च पाउडर डाला है। और अब जो मैं डाल रही हूँ ना, ये है मेरा food colour, orange food colour. Optional है, ना चाहें तो मत डालें, पर वो लोग डालते हैं इसलिए मैंने इसको डाला है। chicken को अच्छे से मैरिनेट कीजिए हाथों से मिलाकर और आधे घंटे के लिए छोड़ दें। और ये जो है ये इंग्रेडिएंट्स ग्रेवी के हैं। इसमें मैंने 250 ग्राम प्याज लिया है और 500 ग्राम इसमें टमाटर लिया है, चार से पाँच हरी मिर्च ली है। अब ये देखिए पैन के अंदर मैंने दो टेबलस्पून ऑयल डाल दिया था, थोड़ी सी छोटी इलायची डाल दी है, दो चार लौंग डाल दिए हैं, एक बड़ी इलायची डाल दी है। और अब मैं इसके अंदर प्याज डाल रही हूँ। और प्याज को आपने बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा गुलाबी हो जाए, बस उतना ही हमारे लिए बहुत है। प्याज को डाल के हम चलाएंगे और क्या करेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से क्या होगा कि आपकी प्याज का जो है पानी बहुत अच्छे से निकल जाएगा और आपकी प्याज जलेगी नहीं। ये देखिए बस इतना ही हमको करना है। और जब थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसके अंदर क्या डाल देंगे, थोड़े से काजू। आप पंद्रह बीस काजू डाल दें, काजू नहीं तो बीजे अगर आपके पास है तो वो भी डाल दें। ग्रेवी को रिच कर देते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। और अब हमने स्लाइस टमाटोज़ इसके अंदर डाल दिए हैं और वो डालने के बाद इसके संग जो हरी मिर्चें थी ना वो भी हम साथ में ही डाल देंगे। और अब हमने जब टमाटोज़ डाल देना ना, हमेशा याद रखिए टमाटोज़ के बाद भी थोड़ा सा नमक डाल दीजिए तो टमाटर जो है बहुत जल्दी गल जाते हैं। देखिए मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी इसके अंदर। पर ये बात है जब जब हम नमक इसमें डाल रहे हैं तो जब हम मसाले में नमक डालेंगे तो थोड़ा सा हाथ रोक कर डालेंगे, नहीं तो क्या होगा इसका नमक तेज़ हो जाएगा। हल्का सा पानी डाल दीजिए, अराउंड आधा कप के करीब पानी डाल दीजिए और इसे दस पाँच से सात मिनट के लिए ढक कर रख दीजिए। अब दूसरे पैन में मैंने एक ऑयल ले लिया थोड़ा सा। उसके बाद आप देख रहे हैं कि मैं थोड़ा सा लहसुन कूट रही हूँ, तो मैंने एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दिया है और एक मतलब आठ से दस कली लहसुन की ना मैंने कूट के डाली है। फ्लेवर बहुत मज़ेदार आता है, आप कभी भी नोट करके देखिए।
बस। और इसको हमने क्या करना है, हल्का सौते करना है। जब भी आप जिंजर और गार्लिक को भूने ना तो बस हल्का सा उनका कलर चेंज हो उतना ही काफ़ी है, उससे ज़्यादा कभी ना करें,
नहीं तो इसका जो टेस्ट होता है ना बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और ये अब हमने chicken को इसके अंदर डाल के फ्राई करना है। और अभी मैं क्या करूँगी, सारा chicken इसके अंदर डाल दूँगी और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच इलायची का पाउडर, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और मैंने चौथाई चम्मच इसके अंदर दालचीनी का पाउडर डाल दिया है। और देखिए तब तक हम इसको इसमें भूनेंगे जब तक इसके अंदर कलर ना आ जाता है। तो थोड़ी देर तो ये अपना पानी छोड़ेगा और थोड़ा हम क्या करेंगे इसको देखिए चेंज करते रहेंगे साइड्स को कि नीचे से थोड़ा सा ब्राउन होता रहे। और ये देखिए क्या हमारा जो मसाला था वो अच्छा सा हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। और ये देखिए chicken भी हमारा कितना बढ़िया भुन रहा है यहाँ पर। और बस अब इसको हम क्या करेंगे, मसाले को एक मिक्सी के जार में डाल देंगे, पर थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, तब आप इसको चलाइए। और अब एक दूसरे पैन के अंदर हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। तो मैंने क्या किया, आधा कप के करीब ऑयल ले लिया था, उसमें एक चम्मच जिंजर और एक चम्मच गार्लिक का पेस्ट डाला। और जैसे मैंने आपको बताया है कि इसको बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, हल्का सा भूनें। और इसमें चौथाई चम्मच मैंने हल्दी डाल दी है, बहुत अच्छा कलर निकल के आता है। और बस अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ अपना कश्मीरी मिर्च पाउडर, दो चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर डाल दिया है कश्मीरी मिर्च पाउडर। और उसके बाद अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी तीन टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर। इसके अंदर अब ये धनिया आ गया, तीन टेबल तीन स्पून के करीब मैं इसके अंदर धनिया डाल दूँगी। और उसके बाद अब मैं डालने वाली हूँ इसके अंदर दो चम्मच भर के चाट मसाला। वो जो एक थोड़ा सा फ्लेवर आता है ना, खट्टा खट्टा टेक्स्ट सा, वो आता है इसके अंदर चाट मसाले से। तो हमने चाट मसाला डाल दिया है और एक छोटा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है। गरम मसाला ना हो तो आप किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा पानी डालकर हमने अपने मसाले को भूनना है और तब तक हमने इसको भूनना है जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए मसाला भी मैं भून रही हूँ। ये मैं पहले मसाला क्यों भून रही हूँ, क्योंकि हमारी जो प्याज है, प्याज का पेस्ट तो उबला हुआ है, है ना, तो इसलिए इसको अभी भूनने की ज़रूरत नहीं थी। और ये देखिए अब हम इसके अंदर डाल देंगे दही, और दही को भी ना हमने अच्छे से फेंट कर डालना है। अच्छे से आप दही को फेंट लीजिए और फिर आप दही इसके अंदर डालिए। और दही डालकर भी तब तक भूनिए जब तक कि इसका ऑयल जो है वो ऊपर ना आ जाए। जैसे आप सरफेस पे ऑयल देखें, आप समझिए कि आपका ये परफेक्ट बन गया है, भुन गया है, है ना। तो बस ये कर देंगे। और उसके बाद अब हमने मिक्सी के अंदर जो पेस्ट बनाया था ना अनियन और टमाटोज़ का, वो भी हमारा बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो उसको हम डाल देंगे इसके अंदर और थोड़ा सा इसके अंदर पानी भी डाल देंगे कि जो साइड में लगा हुआ हो वो भी निकल आए। और बस इसको भी हमने तब तक भूनना है जब तक कि हमारा ऑयल सेपरेट ना हो जाए, नहीं तो क्या होगा कि आपका मसाला कच्चा रह जाएगा। तो थोड़ा सा इसको ढक दीजिए, क्योंकि क्या होता है ऊपर ना ये छींटें आने लगती हैं। तो मैंने इसको थोड़ा सा मीडियम आँच करके और ढक दिया है। देखिए कितना परफेक्ट ये बनने लगा है, दिख रहा है ना, ऑयल आने लगा है ऊपर। और बस अब हमारा ये जो chicken था वो भी बन के तैयार हो गया। आपका इस टाइम ना chicken अराउंड सेवेंटी परसेंट तक बन चुका होता है।
बस एक बार इसको चला लेंगे मसाले के साथ chicken को। और अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी दूध। और दूध के बाद ना मैंने थोड़ा सा इसके अंदर पानी भी डाल दिया है। आ, क्या होता है कि ये जो शोरबा है ना, आप अपने हिसाब से थोड़ा सा गाढ़ा या थोड़ा सा पतला कर सकते हैं, पर थोड़ा सा ये थिक ग्रेवी होती है तो अपने हिसाब से पानी डालिए देखकर। और बस इसको चला लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसको फिर से मीडियम आंच के ऊपर ढक देंगे। पर खोलने के बाद एक बार चेक कर लेंगे, आपका chicken बनके परफेक्ट तैयार हो जाएगा। और यहाँ मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हल्का सा रोस्ट कर लीजिए और फिर इसको क्रश करके हाथों से डालिए। और अब पड़ गई है इसके अंदर क्रीम। मैंने आधा कप इसमें क्रीम क्रीम डाली है। अगर अब आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो कोई बात नहीं, घर में दूध की मलाई होती है उसे फेंटिए और डालिए। और ये है वो सीक्रेट एजेंट जो मैंने फटफट इसके अंदर डाल दिया। क्या है ये? ये है हमारा वन एट टी स्पून या दो पिंचेस आप सिट्रिक एसिड के ले लीजिए और इसके अंदर डाल दीजिए। मेरा यकीन मानिए, जो आप Jama Maszid के ऊपर या दरियागंज में जो changezi chicken मिलता है उसका टेस्ट होता है ना, वो इसी से आता है बस। और उसको अब हम थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। मैंने डाल दिया थोड़ा सा धनिया और थोड़ी सी इसके ऊपर डाल दी है हरी मिर्च। और अब हम इसको फाइनल टच देने जा रहे हैं। मैंने कोयले को बहुत अच्छे से गर्म कर लिया था। एक कटोरी के अंदर कोयला रखा हो, उस पर दो तीन लौंग डाल दीजिए या इलायची डाल दीजिए और उसके ऊपर एक चम्मच या तो घी डालें, मैंने बटर डाला है। इससे क्या होता है, घी या बटर से ना स्मोक बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है उसका। और बस इसको थोड़ी देर के लिए आप क्या कर देंगे, ढक देंगे। कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए इसको ढक दीजिए। और इतना परफेक्ट और इतना मज़ेदार लजीज changezi chicken Jama Maszid वाला आपके हाथों से बन के आपके किचन में तैयार हो गया है कि मैं आपको क्या बताऊं।
रंगत देखकर ही आप समझ गए होंगे कि कितना परफेक्ट ये बनने वाला है, है ना। तो बस अगर आप भी इसको बनाना चाहते हैं बिल्कुल ऐसे ही, तो स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो कीजिए और इसे बना लीजिए। और ये जब बन के तैयार होगा ना तो सच में आप वाह वाह लूटे बिना नहीं रह पाएंगे। जो खाएगा वो कहेगा अगली बार फिर से हमारे को एक बार बना कर खिलाइए। तो चलिए ये देखिए मेरा तो बन गया, आप बनाइए और रेसिपी पसंद आ गई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए,
चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका changezi chicken कैसा बना था।